आपका बहुत बहुत स्वागत है मित्रो इस दुनिया में अगर कोई भी चीज सबसे ज़्यादा तेज, सबसे ज़्यादा गतिसील अगर है तो वह है आदमी का इंसान का मन आप सोच भी नहीं सकते, जितना सूरे की रोशनी, सूरे की प्रकास की गतिने उससे भी कई तेज, कहीं ज़्यादा गतिसील मन की गति होती है अगर आप कहीं पर भी बैठे हो और अगर आपको कहा जाए कि आपको मुंबई के बारे में सोचना है तो आप एक सिकन में, एक पल में वहाँ पहुँच जाएंगे उसके बारे में कलपना करने लग जाएंगे उसके जो भी चीजों को आप जानते हैं उसके बारे में आपके मन में तुरंधी अंकित हो जाएगा है होटल, गारण, कुछ भी हो कहने का अर्थ यहाँ है कि आदमी जिस शरीर से कार करता है उससे कहीं लाख गुना, कई लाख गुना सकती साली मन की सकती होती है तो आपको इसी सकती के प्रयोक से एक मंत्र का सिध्धी करके अचुक वशी करन कर सकते हैं किसी भी व्यक्ति का बस शर्ते इस विधी को संपूर समर्पन से करना है और दूसरी चीज यह है कि यहाँ बहुत ही खतरनाक है अर्था जिसके उपर भी करेंगे उसका पक्का वशीकरन होना निसीत है उसे आप काट नहीं सकते तो सुन समझ कर ही कीजिए करना क्या है इसमें कुछ नियमों का पालन करना है आपको सबसे पहले उस व्यक्ति का मन में कलपना कीजिए चित्रन कीजिए और उसका ध्यान करते हुए इस मंतर का जाब करना है फिर देखिए आपकी जो उर्जा है आपकी जो सकती है वह मंतर की सकती से कनेक्ट होगे किस तरह से इस कारे को सिद्ध करता है इसलिए इस वशी करन को आप तोड़ नहीं सकते तो सुझ समझ कर ही करें मंतर इस परकार है उसका जाब करना है कोई दिसा का बंधन नहीं है कोई माला का बंधन नहीं है मंत्र का उच्चारण सहीं से करे बस इतना जाब करना है और उसके बाद आप जो भी कारे करेंगे उस कारे को कर सकते है इस विद्धी से संबन्दित अगर कोई समस्चा हो तो नमबर पर वार्टसाप या मैसेज कर सकते है